Hello friends, स्वागत आपका हमारे YouTube चैनल में दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे अपने शारेरे कमजोरी कैसे दूर करें कैसे अब अपने दिन चर्या को अच्छा बना सकते हैं सुबह उठते ही कमजोरी मैसूस होता है अगर आपको तकान मैसूस होती है तो इस छोटे से नुस्के के दवारा आप बहुती असानी से अपनी थकान और कमजोरी शुटकारा पा सकते हैं अगर आपको किसी भी परकार की कोई भी थकान नाती है तो इस छोटे से नुस्के के दवारा आप बहुती असानी से उसे दूर कर सकते हैं यह नुसका हर घर में इस्तिमाल किया जाता है, अगर आप यह से इस्तिमाल करेंगे, तो कुछ दिनों में अपनी थकान और कमजोरी शुटकारा पा सकते हैं, यह नुसका आपने कैसे और किस प्रकाय इस्तिमाल में लाना है, यह जानकारी हैं, आपको अपने इस वीडियो को किसे त्यार करना है और इसका कैसे इस्तिमाल करना है, यह जानकारी आपको देने से पहले, मैं दर्श को सही कहना चाऊँछा, अगर अब तक आप आपने हमारे योट्योब चानल को सब्सक्राइब मी गया है, तो आप हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब भी कर लेए, ता पानी आपने जो लेना है, पानी आपने ताजा लेना है, अब इसे आप गरम करने के लिए मद्यमांच पर रख दे, जब यह हलका गुंगुना हो जाए, तब आप इसका सेवन करें, सेवन आपने सुबा उठते ही निरहार मूँ करना है, इससे आपके शीर के अंदर जितने भ गरम पानी का इस्तेमाल प्रति दिन करते हैं, और देली करते हैं, तो इससे आपके सारे बुरितत शीर के भाहर निकल जाएंगे, और कुछ दिनों में आप खुद देखेंगे, कि अब आपके शीर में सफूर्ती आ गई है, अब आपको थकान मैसूस नहीं होती, जितनी जल जानकारी आपको कैसी लगी, बताने के लिए हमारे चैनल पर कमेंट करें, लाइक करें, और हमारे इस वीडियो को शेर करना बिल्कुल न भूले, ताकि आपके जरीये और और कब इस वीडियो का लाग मिल सके, तो जिन दश्कों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब भी कि लें, ताकि आने मले समय में आपको ऐसे ही क्यान मलतक नुस्कों की जानकारी हमारे इस चैनल के माध्यम से मिलती रहें, तो फिर मिलेंगे आप से अगली वीडियो में, इसी तरह किसी अन्य नुस्के के साथ, तब तक के लिए बाइबाइ दोस्तों!